हलो गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स आयम बिर्जेस यूर सब्जेट टीचर आप मैद देखिए अभी बच्चो हॉलिडेज यह चला था अब इसके बाद जो है फिर से क्लासेस अपकी स्टार्ट हो गई है इसमें आप ध्यान से पढ़िए और जिन बच्चों ने बुक नही कम्प्लीट करें ओके अब देखिए इसके पहले मैंने आपको एक्सरसाइज पेज नंबर 11 तक कम्प्लीट करा दिया था मैत में अब इस आ जाता है एक्सरसाइज पेज नंबर 12 एक्सरसाइज पेज नंबर 12 आप देखेंगे एड है एड करना है सेम इसे ही इसमें इस one place पे दीखिए, two or seven, two line पहले खीचे, two or seven क्या हो जाएगा, nine, आप nine करिए, उसके बाद ये two लिखा है, ऐसे इसको note कर लीजे, अब next दीखिए, ये one place पे zero and six है, ten place पर four है, इसमे six or zero ऋइड करेंगे, six और یہ four हो जाएगा, अब ये वन वाली जो exercise है ये आप ध्यान से देख लीजे इसको आपको notebook में करना है notebook आप लेंगे notebook में आप लिखेंगे exercise page number 12 question number 1 है add ये अभी आपको देखिए बताया one place पे two और seven है ten place पर two two और seven सबसे पहले two है तो one two line कीचे और इसके बाद ये seven है तो seven one two three four five six seven अब आल को count कर लें सबी को देखिए पुरुई आप गिन लिए अभी देखिए total कितना आता है one two three four five six seven eight और nine तो यहां क्या लिखेंगे बच्चो नाइन लिखिए इसके बाद ये two ऐसे ही इसमें right कर लीजे अब दी वाला question zero और six zero में six square करेंगे six ही आएगा इसके बाद four ऐसे ही लिख लेंगे next देखिए five four two five line खीचिए one two three four five और ये two five और two total कितना हो गया count करिए one two three four five six six or seven अब eight ऐसे ही लिख लेंगे ठीक है अब दिखिए फिर इसी तरह से next question three और six ये one place पे three और six है क्या होगा three six nine और ये six इस तरह से आपको पुरा ये करना है ये लिखिए ये अब ये i से जो है next page पर ये i और ये j k l n n और ये o इतना तो work आपको करना है इसके बाद एक work और करना है आपको homework में right handler multiple tables ये table आपको notebook में बिल्कुल neat and clean होना चाहिए two से लेकर 15 तक table आप अच्छी तरह से learn कर लीजिए और इसको right कर लीजिएगा Okay, thank you students.